हलो दोस्तो वेलकम टू जोचना किचिन आज हम बनाने जा रहे हैं वाइट सॉस पास्ता बहुत इजी रसीपी है एकडम पॉर्फेक्ट मैंने बताई है तो ध्यान से देखिएगा यह देखिए सॉस जैसे वो पैने में से कैसे ऊज के बाहर आ रहा है न दम सॉसी चीजी और पास्ता की रसीपी तो यहां पर मैंने 250 ग्रैम पैने पास्ता लिये हैं इसे हम सबसे पहले बॉइल करने रखेंगे तो बॉइल करने के लिए जितना पास्ता है उससे डबल मैंने पानी लिया है और यह मैंने पहले से ही बॉइल करने रख दिया था पानी अब इसमें मीडि करेंगे वन टीस्पून सॉल्ट और एकदम हाफ टीस्पून ओइल बहुत ज्यादा एड नहीं करना है पास्ता पे ओइल कोट हो गया तो कोई सॉस उसके ओपर कोट नहीं हो पाएगा जिससे क्या होगा उसके टेस्ट में मज़ा नहीं आएगी और नमक बराबर एड करना है क् नमक पास्ता के अंदर तक पैनिट्रेट होता है तो यहां पर देखिए मैं बॉइल हो कर रही हूं और बॉइल करते वक्त बीच में एक दो बार इस तरह चला लीजिए यह हमने चार से पांच मिनिट तक बॉइल कर लिया है और यहां पर मैं कट करके बताऊं यह देखिए थोड़ा सा फॉर्म की तरफ है इसका मतलब यह 90% कोख हो गया है तो 90% ही कोख करना है इससे जदा कोख नहीं करना है तो बस यह फ्लेम बन क्यूं क्यूंकि बाद में सॉस में भी वह कोख होगा ना तो फ्लेम ओफ और इसे अभी स्ट्रेणर में निकाल दीजिए स्ट्रेणर में निकालते ही हमें इसे थंडे पानी से या तो नल के नीचे आप दो सकते हो या बोटल से पानी लेकर इसके उपर आप डाल सकते हो तो मैं सीधा अब यह स्ट्रेणर नल के नीचे लेके जाऊंगी यह देखिए मैं टैप के नीचे टैप वाटर से इसे धो र कुकना चाहिए और इसे अभी आराम से इसे फैला के थंडा होने दीजिए अगर हम यह देखिए यह मैं क्या बता रही हूं यह काटके यह हलकी सी अंदर वाइट रिंग दिख रही है आपको बस इसका मतलब यह 85-90% कुक हो चुका है कट रहा था लेकिन थोड़ा फॉर्म था अब हम पास्ता चौकने के लिए यह वेजिटेबल्स ले लेंगे आप अपनी चॉइस की कोई भी वेजिटेबल ले सकते हो मैंने सब हाफ-ाफ लिया है हाफ ओनियन हाफ कैरट हाफ-ाफ तीनों कलर की शिमला मिर्च क्यूंकि साइज बड़ी थी तो हाफ-ाफ ही लिया है बा यह अपनी चॉइस है आप जाधा कम ले सकते हो अब यहाँ पर मैंने ले लिया है टू टेबल स्पूम ओईल हम सारे वेजिटेबल स्वाटे करेंगे इसमें तो सबसे पहले हम डालेंगे ओनियन सबको मैंने ऐसा डाइस कट कर लिया है जिसे वो लुक अच्छा आए और जा चलाते हुए मीडियम टू फ्लेम हाई की तरफ है इस वक्त क्योंकि जादा हमें कुक्क नहीं करना है इसे हलका सा इसका कच्छापन निकालना है तो यह हलके से कलर नहीं चेंज होना चाहिए हलके ट्रांसपरेंट हो जाए एक से देर मिनिट बाद यह तुरंद मैंने कैरट चेंट एड़ कर लिए कैरट हलकी सी स्टिफ रहती है इसलिए इसे भी देर से देर मिनिट तक इसे भी इस तरह मीडियम फ्लेम पर फ्राइ कर लिजिए चलाते हुए मैंने ये देर मिनिट कैरट भी पका लिए अब हम सारी शिमला में चेंड करेंगे ग्रीन येलो रेड करेंगे कॉन कॉन बॉइल नहीं थे इसी में वो कुख हो जाएंगे जितने भी कुख होने ज्यादा ओवर कुख वेजिटेबल्स नहीं करने यहां पर हमने हाफ टीस्पून सॉल्ट एड़ किया सब चीजों में सॉल्ट रहेगा सॉल्ट लिमिट में डालना वन फॉथ टीस्पून ब्लैक पैपर पाउडर और अब एड़ करेंगे हम हाफ टीस्पून चिली फ्लेक्स यह सब को जबी मिक्स करते हुए डेड़ से दो मिनिट तक इसे अच्छे से चलाते हुए कुख कर लेना लेकिन ओवर कूक नहीं करना है इस क्रांची ही रखने हैं सारे वेजिटेबल्स लेकिन हलके से कूक करना है तो दो मिनिट दो से तीन मिनिट लग जाएगी तो यह बस अभी यह कूक हो गए हैं तो अब मैं फ्लेम स्लो कर दिये मैंने और मैं एक प्लेट में ट्रांसफर कर पर रही हूं क्यूंकि इसी कडाया में मुझे अभी white sauce बनाना है क्यूं दूसरे दूसरे vessels नहीं करने हैं इसी में हम काम चला लेंगे अब यह थोड़ा सा oil है ना अच्छा है इसी में अब हम butter डालेंगे क्यूंकि white sauce तो butter में ही बनता है यह oil butter को ज्यादा over जलाने से भी रोकत थोड़ा melt हो जाए उसके बाद हम इसमें add करेंगे 3 टेबल स्पून मैदा जितना butter लोगे उतना ही मैदा लेना है same proportion में 3 टेबल स्पून butter था तो 3 टेबल स्पून मैदा तो यह perfect 3 टेबल स्पून मैदा है इसे एकड़म slow flame है यह slow flame पर चलाते हुए हमें मैदे को 3-4 मिनट तक भूनना है आराम से भूनिये एकड़म slow flame पर जिसे यह जले भी नहीं और अच्छे से भून जाए बहुत अच्छे से भून जाएगा और जब भूनेगा यह देखे जब भूनेगा तो यह अपने आप light color का हो जाता है और थोड़ा सा हलका भी हो जाता है तो यह मैंने 3 मिनट के उपर हो गई है और मैंने यह भून लिया यह देखे पर्फेक्ट भून गया यह अब इस टाइम पे मैं 2 कप milk एड़ करूंगी यह milk हमें धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा एड़ करना है फ्लेम स्लो ही है थोड़ा थोड़ा एड़ करेंगे तो lumps नहीं होंगे और यह टाइम पे आप help ले लिजे विसकर की जिससे थोड़ा प्रोसीजर इजी हो जाता है चमत से भी आप कर सकते हो बड़ विसकर होगा इस तरह आप विसकर करते हुए इसे मिक्स करोगे न तो वो जरा भी lumps नहीं होंगे और अच्छे से smooth batter बनेगा एकदम smooth consistency का अपना white sauce बनेगा यह देखे मैं थोड़ा थोड़ा milk एड़ करती जारी हो और विसकरती जारी हो इस इसे जरा भी lumps नहीं हुए और बैटर एकदम smooth बन गया तो इस तरह विसकर होगा तो अच्छा है वरना चमत से भी कर सकते हैं वो कोई issue नहीं है तो यह अपना must white sauce बन रहा है अब इसे थोड़ इसी flame medium कीजिए अब तक slow flame थी अब medium flame पे इसे आराम से 2-3 मिनिट पकने दीजि तो यह white sauce अपना पक जाएगा यह देखें दो मिनिट मैंने अच्छे से medium flame पर पका लिया है और यह अपना white sauce must पक गया है perfect consistency कैसे मालूम पड़ता है यह back of the spoon पे यह coat हो गया है एक layer पतलासा एक layer coat हो गया ना इसका मीनिंगी वो हुआ कि हमारा white sauce पक गया है इसी stage पर हम add करे इसमें half teaspoon red chili flakes और बाकी के भी मसाले जो half teaspoon kalimerica powder और मैं add करूंगी यहाँ पर oregano हम mix herbs भी ले सकते हैं यह मैंने half teaspoon salt डाला है salt जादा नहीं सब जगह salt है और यह देखिया half teaspoon मैंने oregano लेगे तो oregano काली मेरी सब कुछ half teaspoon लेना है और salt भी half teaspoon लिया क्योंकि सब जगह sauce salt use हुआ है तो बहुत over salty ना हो जाए उसका ध्यान देना है अब हम यह add करेंगे हमारे stir vegetables यह sauce में अच्छे से हम mix कर लेंगे सब कुछ cook डी है तो खाली mix करना है और यही stage पे हम add करेंगे हमारे pasta यह मैंने mix कर लिए vegetables अब add करेंगे हम हमारे pasta यह देखिये जो pasta मैंने wash करके रखे थे ना side में boil करके तो यह वाले पास्ता अब इसे अच्छे से coat करते हुए देड से दो मिनट मीडियम flame पर ही अच्छे से चलाते हुए इसे cook करना तो पास्ता का एक जो 10 टका cook होना बाकी है वो इसी समय पे pasta sauce में cook हो जाएंगे हलके हाथ से mix करना नहीं तो पास्ता break होने के chances होते हैं अच्छे से mix करते हुए हमने डेर से दो मिनट इसे चला लिया है और इसमें मैं add करूंगी अब cheese यह मैंने अमूल cheese cube दो piece ले लिये थे जिसे grate करके रखा था यह grated cheese मैंने इसमें mix कर दिया यह भी optional है कोई कोई लोग cheese नहीं करते हैं बढ़ हमारे घर में cheese पसंद करते हैं इसलिए मैंने cheesy pasta बनाया है तो यह cheese का taste actually बहुत excellent लगता है add कीजेगा बहुत tasty लगता है यह देखिया और जादा saucy नहीं करना है इसे authentically जितना sauce अभी दिख रहा है आपको मतलब सिर्फ pasta पे coat होना चाहिए वो ही perfect consistency होती है white sauce pasta की तो यह हमारे pasta एकदम ready है मैंने डेड़ से दो मिनिट भी इस तरह slow to medium flame पर चलाते हुए पका लिया था और यह हम serve कर रहे है गर्मा गरम pasta serve कीजिए यह देखिए वो जो पैने pasta है वो पैन जो अपनी pasta की जो नली है उसमें से भी sauce ooze हो रहा है वो इतना अच्छा दि परफेक्ट कोटिंग हो गई है मैंने चिली फ्लेक्स से गानिश किया है तो इस तरह बना के देखिए और अगर मेरी यह recipe अच्छी लगे तो इसे like कीजिए share कीजिए और subscribe करना बिलकुल ना भूले thanks for watching bye